नमस्कार, मैं हूं पवन त्यागी। 23 अप्रैल से दिल्ली के Jantar Mantar पर कुश्ती के कुछ पहलवान धरने प्रदर्शन पर बैठे हैं। उनमें से बजरंग पूनिया समेत एक फोगाट परिवार, विनेश फोगाट और बाकी उनके साथी, इनका कहना है कि भारतीय कुश्ती संघ के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं Brij Bhushan शरण सिंह, उन्होंने महिला पहलवानों के साथ यौन शोषण किया है। कहना यह है कि ये यौन शोषण कई साल से करते आ रहे हैं और गंभीर बात यह है कि उन्होंने कहा कि एक नाबालिग पहलवान के साथ भी यौन शोषण किया गया है। इस आरोप के बाद खलबली मच गई, पूरे देश में सनसनी मच गई और वो इसलिए भी मची क्योंकि जिस पर आरोप लगाए गए Brij Bhushan शरण सिंह, वो बहुत बड़े एक समाज सेवी हैं, उत्तर प्रदेश के वो सांसद हैं जो इक्यानवे से लगातार सांसद बनते रहे। समाजवादी पार्टी जब आई तब भी वो सांसद रहे और राम जन्मभूमि आंदोलन से जुड़े हुए रहे। ऐसा एक व्यक्ति जो इतना बड़ा राम भक्त हो, हनुमान भक्त हो, समाज सेवक हो और भारतीय जनता पार्टी का सांसद हो, उसके ऊपर यौन शोषण जैसे आरोप लगे तो देश की राजनीति में खलबली आना लाजमी था। लेकिन जिस तरह के आरोप लगाए गए, उन आरोपों में कितनी सच्चाई है ये जानने के लिए देश का मीडिया जब उन खिलाड़ियों के पास पहुंचा और उनसे सवाल किए कि यौन शोषण कहां हुआ, तारीख क्या थी, समय क्या था और हालात क्या थे, इसका कोई संतोषजनक जवाब ये पहलवान नहीं दे पाए। बस इन्होंने कहा तारीख याद नहीं है, समय याद नहीं है। कुछ देशों के नाम बताए जिनको टैली किया गया मीडिया के द्वारा, तो पता चलता है कि वहां तो Brij Bhushan शरण सिंह गए ही नहीं थे जिस देश का ये नाम ले रहे हैं। इसके बाद इन आरोपों की हवा खुलते हुए देर नहीं लगी। इन आरोपों में कितनी सच्चाई है ये तो कोर्ट के निर्णय के बाद ही पता चलेगा, जांच के बाद पता लगेगा। और अगर इस केस में जरा भी सच्चाई है, Brij Bhushan शरण सिंह यदि जरा भी दोषी हैं, हालांकि वो खुद भी बोलते हैं कि यदि मैं दोषी हूं तो मुझे जेल में ना डाला जाए, मैं फांसी पे मुझे चढ़ा दिया जाए, मैं खुद फांसी लगा लूंगा। लेकिन अगर वो दोषी हैं तो वाकई में उनकी सजा बाकियों से ज्यादा होनी चाहिए। Brij Bhushan सिंह शरण सिंह कह रहे हैं कि मुझे फांसी पे दे दो। मैं तो कहता हूं कि यदि कोई गुरु के स्थान पर है, क्योंकि वो बहुत सारे पहलवानों को खेल सिखाते हैं जिसमें महिला भी है, यदि एक लड़कियों को वो खेल खिलाने वाले, सिखाने वाले, और क्योंकि उनके शिक्षण संस्थान है तो वो गुरु के स्थान पर है, और यदि गुरु कोई शिष्य के साथ ऐसा दुष्कर्म करता है तो ये उसका अपराध आम आदमी से ज्यादा है।
इस पर सख्त सजा उनकी डबल होनी चाहिए, बिल्कुल इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन brij bhushan शरण सिंह जिस तरह के खुलासे कर रहे थे, उन्होंने कहा मेरे पास एक ऑडियो क्लिप है और मेरा एक मित्र पत्रकार है जो उत्तर प्रदेश में पत्रकारिता करता है, वो बाकायदा brij bhushan शरण सिंह के पास गए थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उन्होंने ऑफ द रिकॉर्ड, क्योंकि मामला कोर्ट में है, और वो भी उन्होंने एक कमेटी जो बनी थी केंद्र सरकार के खेल मंत्रालय के द्वारा, वो क्लिप भी उस कमेटी को दी है, लेकिन कुछ अंश उस पत्रकार ने सुना है अपने कानों से, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि मैं समय आने पर ये पूरी क्लिप कोर्ट के सामने रखूंगा और जांच करने वाली जो पुलिस की टीम है उसके सामने रखूंगा, और निश्चित जानिए कि मामला supreme court में है, तो ये पूरे एविडेंस उन्होंने अपने वकील को सौंपे हैं। इसमें वो वकील बाकायदा supreme court में इस बात को इंगित कर चुके हैं कि इन पहलवानों की तरफ से ये जो लगाए गए आरोप हैं ये राजनीति से प्रेरित हैं और ये फेडरेशन के अध्यक्ष को बदनाम करके फेडरेशन के चुनाव अपने हिसाब से कराना, फेडरेशन के राज्यों के अध्यक्ष और राष्ट्रीय अध्यक्ष एक राजनीतिक पार्टी जिसका नाम Congress है उसके हिसाब से उनकी नियुक्ति करना, वो इसके पीछे षड्यंत्र है। और ये चाहते हैं कि वर्तमान जो अध्यक्ष है वो हट जाए और जो नए नियम बनाए हैं, जिस नियम में ये कहा गया है कि यदि कोई नेशनल नहीं खेलेगा तो वो राष्ट्रीय प्रतियोगिता में नहीं जाएगा। ये जो कुछ खिलाड़ी हैं ये चाहते हैं कि डायरेक्ट ओलंपिक में खेलें, ये देश के अंदर ना खेलें, और देश के अंदर खेलें तो उसमें भी स्पॉन्सरशिप अपनी मर्जी से हो, यानी जिसका चाहे ये साथ लें, जिससे चाहे फंड लें, जिसके चाहे ये टी शर्ट पहने, विज्ञापन किसी के लिए करें, ये उसकी आजादी चाहते हैं। brij bhushan शरण सिंह ने इस पर रोक लगाई थी और अब इस मामले में जिस तरह की बात हुई है, पहले से जो अंदेशा लग रहा था मीडिया के माध्यम से brij bhushan शरण सिंह जो बयान दे रहे थे, शुरू में लग रहा था कि brij bhushan शरण सिंह इस तरह का जो बयान दे रहे हैं कि ये राजनीति से प्रेरित है, ये तो Congress के नेता इसके पीछे हैं, एक बड़ा उद्योगपति इसके पीछे है, ऐसा लग रहा था कि brij bhushan शरण सिंह कहीं ना कहीं अपने ऊपर लगाए गए आरोपों को डाइल्यूट करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जितने भी राजनीतिक पार्टी के नेता हैं इनके ऊपर चाहे भ्रष्टाचार के केस लगे, चाहे कोई आपराधिक मुकदमा दर्ज हो जाए, इनकी नपी तुली एक भाषा है, हमने अनेक बार सुनी है। जिस नेता पे भी केस होता है वो यही कहता है राजनीति से प्रेरित है। तो हमें लगा brij bhushan शरण सिंह जो बोल रहे हैं वो वही भाषा है जो बाकी पार्टियों के नेता बोलते हैं। कहीं ना कहीं इनका दोष होगा, ऐसा हो नहीं सकता कि ये किसी मामले में इन्वॉल्व ना हो और कोई ऐसा पहलवान जो नेशनल इंटरनेशनल लेवल पर अवार्ड लाया हो वो क्यों झूठ बोलेगा, कुछ तो सच्चाई होगी। लेकिन अब जिस तरह के हालात दिल्ली के Jantar Mantar पर बन रहे हैं, इसमें बिल्कुल साफ हो गया कि brij bhushan शरण सिंह जो शुरू में कह रहे थे, जो इन खिलाड़ियों पर आरोप लगा रहे थे, बिल्कुल वो सच साबित हुआ है, क्योंकि अब इसमें जिस तरह की राजनीतिक चीजें सामने आई हैं, ये वाकई में ये तो आती ही नहीं। और इसलिए मुझे अब लग रहा है, शुरू में हम भी सोच रहे थे कि brij bhushan शरण सिंह को पुलिस को पकड़ना चाहिए, क्योंकि देश के अंदर एक कानून है कि यदि किसी के ऊपर पोक्सो एक्ट में एफआईआर दर्ज होती है, नाबालिग के साथ छेड़छाड़ यौन शोषण करने का आरोप किसी पे लगता है, तो हमारे देश का जो पोक्सो एक्ट है उसके अंदर यह प्रावधान है कि आरोपी को पहले पुलिस गिरफ्तार करेगी और फिर उसके बाद जांच होगी। बाकी मामलों में पहले जांच होती है, तब एफआईआर होती है, फिर गिरफ्तारी होती है। पोक्सो में पहले गिरफ्तारी का प्रावधान है। तो सवाल उठ रहा था कि brij bhushan शरण सिंह को पुलिस गिरफ्तार क्यों नहीं कर रही। उस समय पुलिस की तरफ से, पुलिस के सूत्रों ने यह जवाब दिया था, क्योंकि इस मामले में पहले ही दिन से पुलिस को वो एविडेंस बताए गए हैं, दिखाए गए हैं जांच टीम को कि यह मामला झूठा है, आरोप झूठे हैं, क्योंकि आरोप लगाने वाली महिला पहलवान अपने बयान बदल रही हैं, कभी किसी देश का नाम लेती हैं, कभी कोई तारीख बताती हैं और कभी कहती है हमें तारीख और समय याद नहीं है। ऐसा कैसे हो सकता है कि किसी सेलिब्रिटी और इतनी बड़ी खिलाड़ी और इतना बड़ा कांड उसके साथ हो जाए कि कोई यौन शोषण करे और उसकी डेट और समय उसको याद ना हो, स्थान उसको याद ना हो। लोग सोशल मीडिया पे करते हैं कि यदि यहां देखिए हमारे देश में तो ऐसी संस्कृति है कि यदि कोई किसी लड़की का हाथ पकड़ ले जीवन में पहली बार, अनजान आदमी, तो वो उसको जिंदगी भर नहीं भूलती है। तो सवाल यह है कि ये जो राष्ट्रीय स्तर की जो खिलाड़ी है, ये इस मामले को कैसे भूल गई? सवाल पैदा हो रहा था। जिस तरह से इस मामले में बयान बदले गए, जिस तरह से पहला धरना और अब के धरने में, पहला धरना जनवरी में इन्हीं पहलवानों ने किया, तब ये कह रहे थे हमारे साथ कुछ भी नहीं हुआ है, कुछ खिलाड़ियों के साथ हुआ है यौन शोषण, जिन्होंने हमें बताया है और इसलिए हम धरने पे आए हैं कि brij bhushan शरण सिंह इस्तीफा दें। तब यह लग रहा था कि किसी के साथ हुआ है तो वो सामने आएंगे, लेकिन पूरे देश के किसी भी राज्य में किसी भी पहलवान ने एफआईआर दर्ज नहीं कराई। जनवरी से लेकर अप्रैल आ गया, कोई आगे नहीं आया। अप्रैल आने के बाद भी यह कहा गया कि आपके खिलाफ जिसके भी साथ यौन शोषण हुआ है वो थाने में जाए, एफआईआर दर्ज कराए। लेकिन इन पहलवानों की जिद थी कि पहले brij bhushan शरण सिंह को गिरफ्तार करें। ऐसा कैसे होता है कि आप सबूत नहीं दे रहे हैं, आप गवाह नहीं बता रहे हैं, आप एफआईआर कराने नहीं जा रहे हैं और आप कह रहे हैं पहले गिरफ्तार करो। ऐसा देश में, दुनिया में कहीं कोई कानून नहीं है कि आप कोई गवाह, कोई सबूत ना दें, जांच हुए नहीं और ठाके किसी को गिरफ्तार कर लिया जाए क्योंकि उसके ऊपर किसी ने आरोप लगाया है। सोचिए भारत के अंदर कितने पुरुष हैं, मैं भी एक पुरुष हूं, आप में से दर्शकों में कितने पुरुष हैं। यदि कोई आपके अड़ोसी पड़ोसी मित्र, कोई रिश्तेदार में कोई लड़की महिला सीधा ये आरोप लगाए कि आपने मेरा यौन शोषण किया है और एक एफआईआर करा दे। बहुत बार लड़ाई झगड़े होते हैं मोहल्ले पड़ोस में और रिश्तेदारियों में, तो इस मामले में क्योंकि किसी ने आरोप लगाया है, तत्काल पहले गिरफ्तारी हो जाए, उसके बाद आप अपने आप को प्रूव करें कि मैं सच हूं, तो उस प्रक्रिया में आपको जेल हो सकती है, जो समाज में आपका अपमान होगा, रिश्तेदारियों में अपमान होगा, अखबारों में खबर आएगी, उसके बाद आपकी मानसिक स्थिति क्या होगी, क्या वो वापसी हो सकता है? निश्चित रूप से नहीं। इस सारे मामले में इसीलिए पुलिस फूंक फूंक कर कदम उठा रही थी। supreme court ने संज्ञान लिया और इन्होंने supreme court में भी जब एप्लीकेशन पहलवानों ने डाली कि पहले गिरफ्तारी, तो supreme court ने भी कहा कि इस मामले में पहले गिरफ्तारी नहीं हो सकती, पहले जांच होगी। और इसी में यह समझ जाना चाहिए था कि supreme court भी नियम बता रहा है। उसने कहा कि यदि आपको कुछ चाहिए तो हाई कोर्ट जाइए। ये पहलवान हाई कोर्ट गए, वहां से भी गिरफ्तारी का आदेश नहीं करा पाए, क्योंकि हो नहीं सकता। एक सांसद है, एक विधायक, इन दोनों की गिरफ्तारी के लिए विधानसभा या लोकसभा अध्यक्ष से आपको परमिशन लेनी होती है, उसमें सबूत दिखाने होते हैं, लेकिन ये सबूत नहीं दिखा पाए। उसके अलावा सरकार पर प्रेशर बनाना, brij bhushan शरण सिंह पर प्रेशर बनाना और मीडिया में अपने आप को हाईलाइट करके राजनीति करना, ये उद्देश्य इनका है। ये जो आरोप लगाए जा रहे थे इन पहलवानों पर, वो अब सिद्ध हो गए, क्योंकि Jantar Mantar दिल्ली पर rakesh tikait का आना, सत्यपाल मलिक का आना, Congress नेताओं का आना, फिर आम आदमी पार्टी के द्वारा वहां बिस्तरे भिजवाना, और अब गुरुद्वारों से लंगर बनकर आ रहा है और डेली हजारों की संख्या में दूर दूर से, पंजाब से, हरियाणा से, जम्मू कश्मीर तक के बता रहे हैं कि वहां किसान पहुंचना शुरू हो गए हैं। मतलब किसान का क्या है? ये खिलाड़ियों का मामला है, खिलाड़ी फेडरेशन से जुड़ा हुआ है, इसमें खिलाड़ी प्रदर्शन में आने चाहिए। होना तो यह चाहिए था कि यदि सात पहलवान हिम्मत करके brij bhushan शरण सिंह के अत्याचारों का और शोषण का मुकाबला करने के लिए Jantar Mantar पर आए हैं, तो पूरे देश में हजारों की संख्या में पहलवान हैं, हजारों की संख्या में बाकी खेल खिलाड़ी हैं, वो आने चाहिए थे। लेकिन हम देख रहे हैं कि केवल एक परिवार खानदान के अलावा Jantar Mantar पर कोई खिलाड़ी नहीं है। जो लोग हैं युवाओं के रूप में, वो पार्टी के नेता हैं, पार्टी के कार्यकर्ता हैं, और बाकी कौन आ रहे हैं? किसान नेता।
किसान नेताओं का वहां क्या काम है? क्या यह खेत से जुड़ा हुआ कोई मामला है? क्या कोई किसान से जुड़ा हुआ मामला है? लेकिन क्योंकि कृषि आंदोलन के समय एक टूल किट एक्टिव हुई थी और उन्होंने जिद करी थी कि हम तीन कृषि बिल वापस वापस करा के ही जाएंगे, तब तक धरना जारी रहेगा। दिल्ली की बॉर्डरों को, सड़कों को जाम कर दिया गया, स्थायी टेंट लगा दिए गए, कितने ही टेंटों में हत्या जैसे दुष्कर्म भी हुए, रेप भी हुए और कितनी मौतें हुई उसका आंकड़ा, सरकारी आंकड़ा तो पता नहीं, लेकिन ये किसान खुद कहते हैं कि 700 किसान मारे गए। अब Jantar Mantar दिल्ली पर भी ये जो पहलवान बैठे हुए हैं, इन्होंने दिल्ली के Jantar Mantar को भी राजनीति का अखाड़ा बना दिया है। खाप पंचायतें आ गई हैं और ये खाप पंचायत कौन है? तो ये जाटों की खाप पंचायत है, यानी एक विशेष जाति की। तो सवाल यह है, क्या देश का खिलाड़ी जो नेशनल और इंटरनेशनल खेलता हो, चाहे वो विनेश फोगाट हो, चाहे वो बजरंग पुनिया हो, क्या ये किसी एक जात के पहलवान है? नहीं, ये पूरे देश के हैं। वो देश के खिलाड़ी हैं, इन्होंने देश का मान बढ़ाया है, तो देश के खिलाड़ी हैं, पूरा देश इनके साथ है, देश साथ होना चाहिए अगर ये सच है। ये किसी जात के पहलवान नहीं है, ना ये जात के लिए मेडल लाए, ये देश के लिए मेडल लाए हैं। लेकिन यहां जो राजनीति हो रही है वो जाति की हो रही है। एक तरफ जाटों की खाप पंचायत ने घोषणा कर दी कि हम इन पहलवानों के साथ हैं, आंदोलन करेंगे, पर डे पांच हजार की भीड़ Jantar Mantar पर रहेगी और उसकी शिफ्ट लगाई जाएंगी और यह आंदोलन जारी रहेगा। पंद्रह दिन का सरकार को अल्टीमेटम दे दिया गया है कि Modi जी या तो पंद्रह दिन के अंदर brij bhushan शरण सिंह को गिरफ्तार करें, वरना यह आंदोलन पूरा राष्ट्रव्यापी करेंगे। दिल्ली में यह भी घोषणा कर दी है कि दिल्ली के बॉर्डरों से दूध, सब्जी और बाकी जरूरत की चीजें दिल्ली में नहीं घुसने दी जाएगी। यानी वही अराजकता का माहौल जो कृषि बिल के टाइम पे हुआ था, अब यह होने वाला है। और इसलिए आपको बता दें कि यह पूरा राजनीति का अखाड़ा बन गया। इसको लेकर राजपूतों की जो खाप है, मेरी जानकारी में है कि जो जाट खाप पंचायत है, इससे कई गुना राजपूतों की खाप पंचायत है। अब वो भी आगे आ रहे हैं, वो कह रहे हैं साहब इसको राजनीति क्यों बनाया जा रहा है, इसको जातिगत एंगल क्यों दिया जा रहा है, ये आरोप सच्चे हैं कि झूठे, इस पर कोर्ट को कार्रवाई करने दें, पुलिस को जांच करने दें, उसके बाद जो फैसला होगा उसका न्याय का फैसला आएगा, तब उस पर निर्णय जो होगा। अगर brij bhushan सिंह धर्मदोषी है तो वो जेल जाएंगे, अगर ये पहलवान झूठे हैं तो इनको जेल जाना चाहिए। ये तो कोर्ट फैसला करेगा। लेकिन इसमें जाति कहां से आ गई, इसमें किसान आंदोलन कहां से आ गया, इसमें वो टुकड़े टुकड़े गैंग डफली लेकर के वो कहां से आ गए। और खास बात, इस आंदोलन में Jantar Mantar पर Modi तेरी कब्र खुदेगी, योगी तेरी कब्र खुदेगी, ये नारे लगाए जा रहे हैं। सवाल यह है कि Modi की कब्र खुदने का मतलब आप देश के प्रधानमंत्री को मारना चाहते हैं।
आप उनकी हत्या करना चाहते हैं? इस तरह के नारे लगाने का मतलब क्या है? ये वही नारे हैं जो सीए के विरोध के टाइम पे लग रहे थे, जो किसी बिल के विरोध के अंदर नारे लग रहे थे। इसका मतलब वही टूल किट पूरी एक्टिव है। तो जो आरोप इन पहलवानों पर लग रहे थे, शुरू में हमको भी लग रहा था ये गलत आरोप है, ये देश के लिए मेडल लाने वाले पहलवान है, ये राजनीति से इनका कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आज सिद्ध हो रहा है कि ये पहलवान केवल एक मोहरा बनाए जा रहे हैं, इनके पीछे कोई बड़ी ताकत राजनीति कर रही है, Modi सरकार को घेरने का काम कर रही है, दिल्ली में अराजकता पैदा का करने का काम कर रही है और देश में एक बड़ा आंदोलन इन खिलाड़ियों के नाम पर करने का काम करने की एक प्रयास किया जा रहा है। यहां आपको यह भी बता दूं कि बजरंग पुनिया ट्वीट कर रहे हैं कि हम वो हैं जिन्होंने मैदान फतेह किया, अब Jantar Mantar को फतेह करके ही जाएंगे। और ये वही व्यक्ति है बजरंग पुनिया, जब Delhi Police रात को पलंग लाने को मना कर रही थी तो ये ट्रैक्टर लाने का आह्वान कर रहे थे किसानों से, आ जाइए, लड़कियों पे हमला हुआ है, अपने अपने ट्रैक्टर तैयार कर लो। बजरंग पुनिया का ये ट्रैक्टरों का आह्वान था तो किसान आंदोलन Jantar Mantar तक दौड़ के चले आए। इसका मतलब तो साफ है कि ये जो पहलवान है ये तो दिल्ली में ट्रैक्टर लाना चाहते हैं, ये तो किसानों के नाम पर आंदोलन करना चाहते हैं, किसानों के सहारे। राजनीति बिल्कुल क्लियर है। जहां तक आपको बता दूं कि इस मामले को लेकर ऑफ द रिकॉर्ड एक खुलासा हुआ है, एक पत्रकार ने यह खुलासा किया है कि इस मामले में जो ये पहलवान एक नाबालिग की बात कर रहे हैं कि एक नाबालिग लड़की के साथ यौन शोषण हुआ है, उसने अब धारा 161 के तहत अपने बयान दर्ज करा दिए हैं और उन बयानों के बाद ये चीजें खुलकर आई। जब पुलिस ने उनसे पूछताछ की है तो पता लगता है कि वो जो लड़की आरोप लगा रहे थे, जिसको लेकर ये आगे आकर ये कह रहे थे कि ये लड़की नाबालिग थी, इसके साथ यौन शोषण किया brij bhushan शरण सिंह ने, तो अब पता लग रहा है कि वो लड़की तो ना तो नेशनल खेली, ना कभी वो किसी कैंप में गई, ना वो ऐसे आई या जो डब्ल्यू एफ आई है इसके किसी फैसिलिटी में कोई कुश्ती नहीं लड़ी है और किसी कैंप में भाग नहीं लिया, तारीख और दिन भी नहीं बता पा रही है। तो आप समझिए कि कोई यदि जो है फेडरेशन के थ्रू किसी मैच में नहीं गई, वो कोई नेशनल नहीं खेली, तो फेडरेशन के अध्यक्ष से डायरेक्ट वो कैसे मिल सकती है? और जब पुलिस ने ये पूछा कि तारीख क्या थी और समय क्या था, स्थान क्या था, इन प्रश्नों के उत्तर भी ऐसा सूत्र कह रहे हैं कि वो नहीं दे पाई है। अगर ये सच है, मुझे नहीं पता कि ये सच है कि झूठ है, लेकिन अगर ये सच है तो ये बहुत खतरनाक है। किसी एक सांसद का जिंदगी को बर्बाद करने का बहुत बड़ा षड्यंत्र है। और आप देखिए कि ये किसान हो या ये पहलवान जो ये Jantar Mantar पर बैठे हैं, इनकी जिद देखिए। ये कहते हैं ब्रजभूषण शरण सिंह को पंद्रह दिन के अंदर गिरफ्तार करें। क्या तब भी गिरफ्तार करें जब वो दोषी ना हो? और अगर वो दोषी हैं, जैसा मैंने पहले कहा, तो फिर गिरफ्तारी से Modi जी भी ब्रजभूषण शरण सिंह को नहीं बचा सकते, क्योंकि पूरा मीडिया पहलवानों को लाइव दिखा रहा है। कोर्ट की एक एक पल की रिपोर्ट जब होती है, कोर्ट के अंदर बहस होती है, उसको मीडिया कवर कर रहा होता है। तो अगर कोर्ट से यह निर्णय होगा कि ब्रजभूषण शरण सिंह दोषी है, तो Modi उनको जेल जाने से कैसे बचा लेंगे? और इसलिए मेरा कहना फिर वही है कि इन लोगों को राजनीति छोड़कर कोर्ट पर फैसले पर अपना फोकस करना चाहिए, कोर्ट पर इनको भरोसा करना चाहिए। लेकिन Jantar Mantar पर यह भी बयान दिए जा रहे हैं कि कोर्ट है, पुलिस है, सीबीआई है, ईडी है, ये तो सब Modi की है, जबकि इसमें Modi का कोई लेना देना नहीं है। ब्रजभूषण शरण सिंह मात्र एक सांसद है, BJP में ऐसे अनेक सांसद हैं। और मैंने पहले भी उदाहरण दिया है कि Modi कैबिनेट में गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी हैं, उनके बेटे ने कुछ गड़बड़ी की तो आप सबने देखा कि वो जेल की सलाखों के पीछे गए। Modi जी किसी भी ऐसे काम में इंटरफेयर नहीं करते, किसी भी अपराध में साथ नहीं देते, चाहे उनका सांसद हो चाहे कोई उनका मंत्री हो। इन लोगों को जुडिशरी पर, पुलिस पर, सरकार पर भरोसा तो करना ही होगा। अगर ये भारत की सरकार, भारत के न्यायपालिका, भारत की कोर्ट, इन पर अगर विश्वास नहीं करते तो क्या ये केस अमेरिका में चलना चाहिए? क्या ये केस पाकिस्तान में चलना चाहिए? पाकिस्तान की एजेंसी इसकी जांच करे? किस तरह की बात है? कुल मिलाकर ये षड्यंत्र का खुलासा धीरे धीरे होता जा रहा है। Jantar Mantar पर जिस तरह के हालात पैदा किए जा रहे हैं, उससे खुद ये पहलवान जो आरोप लगा रहे थे ब्रजभूषण शरण सिंह पर, ये बैकफुट पर आ गए हैं और इनका अब षड्यंत्र का धीरे धीरे खुलासा होता जा रहा है। ये बात साफ हो गई कि इनका तो एजेंडा कुछ और है। आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वंदे मातरम।